आपका एमपी अब तक के इस बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। इंदौर के नाम एक और उपलब्धि, जी हां, इंदौर लोकसभा की ऐतिहासिक जीत हुई और अब वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज हुआ है नाम। देश में सबसे ज्यादा वोटों से जीते थे शंकर लालवानी, ग्यारह लाख से ज्यादा के अंतर से उनकी जीत हुई थी। वर्ल्ड बुक ऑफ का रिकॉर्ड ने सांसद शंकर लालवानी को सम्मान दिया है। ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं। इंदौर के नाम एक और उपलब्धि, एक के बाद एक उपलब्धि इंदौर के नाम लगातार होती आ रही है। अब ये बड़ी उपलब्धि बता दें, इंदौर लोकसभा की ऐतिहासिक जीत हुई और इस जीत के बाद वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में नाम दर्ज हुआ है। देश में सबसे ज्यादा वोटों से शंकर लालवानी जीते थे, ग्यारह लाख से ज्यादा के अंतर से जीत हुई थी। वर्ल्ड बुक का रिकॉर्ड ने सांसद शंकर लालवानी को सम्मान भी दिया है। ऐतिहासिक जीत इंदौर में हुई थी, भारी बहुमत से bjp जीती इंदौर में। शंकर लालवानी ने जीत का परचम यहां पर लहराया। बता दें आपको, उनके सामने कोई नहीं था, कई बड़ी संख्या में नोटा को भी वोट मिले थे, पर ये जो बड़ी जीत हुई है शंकर लालवानी की, ग्यारह लाख से ज्यादा वोट मिले, इस पर अब वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में नाम दर्ज हुआ है, साथ ही साथ सम्मान भी मिला है। अमरवाड़ा उपचुनाव को लेकर bjp ने अपनी तैयारी अब तेज कर दी है। अमरवाड़ा उपचुनाव के लिए प्रभारी और सह प्रभारी की नियुक्ति कर दी गई है। मंत्री संपत्तिया उइके को अमरवाड़ा उपचुनाव का प्रभारी बनाया गया, तो वहीं बैतूल विधायक को सह प्रभारी की जिम्मेदारी सौंपी गई है। आपको बता दें कि कमलेश शाह को bjp ने अमरवाड़ा से अपना उम्मीदवार बनाया है। congress विधायक कमलेश शाह लोकसभा चुनाव के दौरान congress को छोड़कर bjp में शामिल हुए थे, जिसके बाद उन्होंने विधायक पद से इस्तीफा दिया था, जिसकी वजह से अमरवाड़ा सीट खाली हुई थी, जहां दस जुलाई को उपचुनाव होगा। और इधर अमरवाड़ा उपचुनाव के लिए congress ने भी कमर कस ली है। बता दें आपको, congress में तीन उम्मीदवारों के नाम की चर्चा लगातार चल रही है। युवा congress अध्यक्ष एकलव्य आहके का नाम चर्चा में है, साथ ही साथ जिला पंचायत सदस्य चंपालाल खुर्चे के नाम पर भी चर्चा हो रही है। विनय भारती का भी नाम सामने आया है। अगले दो दिन के अंदर congress टिकट का ऐलान कर सकती है, नाम को फाइनल कर सकती है। भाजपा ने कमलेश शाह को उम्मीदवार बनाया है, तो वहीं congress अब भी मंथन कर रही है और कहा जा रहा है कि दो दिनों के भीतर नाम सामने आ जाएगा कि आखिर किसे मैदान में congress उतार रही है।
तो वहीं अमरवाड़ा उपचुनाव को लेकर सियासत भी गर्मा चुकी है, जहां bjp congress एक दूसरे पर सियासी वार कर रही है और इसी बीच congress के मुख्य प्रवक्ता भूपेंद्र गुप्ता ने bjp पर निशाना साधा, जहां उन्होंने कहा कि bjp दल बदल का सौदा करती है और फिर उम्मीदवार बना देती है। सुनिए।
हमारी सूची क्या bjp की? bjp ने कौन सी सूची जारी कर दी? congress ही है, दल बदलू है। भारतीय जनता पार्टी दल बदल का अपराध करवाती है और उसके बाद उसको उम्मीदवार बना देती, तो उनके तो उनका तो सौदे का हिस्सा है ये उम्मीदवार बनाना। हमारा उम्मीदवार सामने आएगा और पटकनी देगा। ऐसे दल बदलू धोखेबाजों को जनता सबक सिखाएगी।
तो वहीं congress के आरोपों पर bjp प्रवक्ता नरेंद्र सलूजा ने पलटवार किया और कहा कि congress से अमरवाड़ा सीट पर कोई चुनाव लड़ना ही नहीं चाहता है। सुनिए।
congress बड़ी पशुपश में कोई लड़ना नहीं चाहता। कमलनाथ नकुलनाथ दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं। हार का टिकड़ा किसके सिर फोड़े? जीतू पटवारी पहले ही उनतीस जीरो करा चुके हैं। अब वह चाहते हैं कि अमरवाड़ा उपचुनाव का ठीकरा उनके सिर नहीं फूटे, इसलिए वो कमलनाथ के सिर फोड़ना चाहते हैं। और इसी पशुपेश में congress उम्मीदवार घोषित नहीं कर पा रही। ऐसा लगता है शायद आखिरी में हो सकता है congress किसी को समर्थन दे, क्योंकि स्थिति बड़ी विकट हो चली, congress को उम्मीदवार नहीं मिल रहा है और आखिरी में मजबूरी में हो सकता है congress किसी अन्य दल को, किसी अन्य पार्टी को समर्थन दे के और अपनी औपचारिकता निभाए, क्योंकि अभी तक तो congress की स्थिति विकट है, न प्रत्याशी मिल पा रहा है और न कमलनाथ जी और नकुलनाथ दिलचस्पी दिखा रहे हैं।
उज्जैन में गंगा दशहरा और शिप्रा तीर्थ परिक्रमा पर जल गंगा संवर्धन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। सीएम मोहन यादव भी आज शिप्रा के तट पर पहुंचे, जहां उन्होंने मां शिप्रा का पूजन किया। साथ ही लोगों को गंगा दशहरा की शुभकामनाएं भी दी। इसी दौरान कई साधु संत भी मौजूद रहे।
शिप्रा गंगा यात्रा की आज शुरुआत हुई है उज्जैन में। पवित्र रामघाट का तट और यह हर साल यहाँ होता है। कल गंगा दशहरा का भव्य आयोजन है। मेरी अपनी ओर से आप सबको।
एमपी में चल रहे मदरसों को लेकर राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष ने बड़ा बयान दिया। प्रियंक कानूनगो ने सरकार को मदरसों से हिंदू बच्चों को निकालकर स्कूल भेजने को कहा है। प्रियंक कानूनगो ने यह बयान क्यों दिया है, आखिर ये रिपोर्ट देखिए।
एमपी में चल रहे मदरसों को लेकर प्रियांक कानूनगो ने कड़ी टिप्पणी की। प्रियंक कानूनगो ने मदरसों में बेसिक सुविधाएं न होने का हवाला दिया और मध्य प्रदेश सरकार से हिंदू बच्चों को मदरसे से निकालकर स्कूल भेजने को कहा। बयान सुनिए।
हिंदू बच्चों को उन मदरसों में पढ़ाया जा रहा है जो शिक्षा का अधिकार कानून की कंप्लायंस पूरी नहीं करते। ये गंभीर मामला है। इन मदरसों से हिंदू बच्चों को तत्काल निकालना चाहिए। बच्चों को धर्म के चश्मे से देखना बंद करना चाहिए। हर बच्चे को शिक्षा का अधिकार का पूरा लाभ मिले, इसके लिए सरकार को काम करना चाहिए।
प्रियंक कानूनगो का कहना है कि मदरसों में न केवल क्वालिफाइड टीचर्स की कमी है, बल्कि बेसिक सुविधाओं का भी अभाव है। उन्होंने अवैध रूप से चल रहे मदरसों पर कार्रवाई करने की बात भी कही। मध्य प्रदेश में एक हज़ार सात सौ पचपन मदरसे रजिस्टर्ड हैं। इनमें नौ हज़ार चार सौ सत्रह हिंदू बच्चे पढ़ रहे हैं। ज्यादातर मदरसों में क्वालिफाइड टीचर नहीं है। यही नहीं, मदरसों में शिक्षा के लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं है। इसके अलावा मदरसों में क्षमता से ज्यादा बच्चे हैं। प्रियंक कानूनगो के मुताबिक शिक्षा का अधिकार का ये उल्लंघन है। बाल आयोग ने मदरसों के सर्वे के निर्देश भी दिए हैं। ऐसे में उम्मीद है कि प्रियंक कानूनगो ने जो कहा है उस पर सरकार और खासकर शिक्षा विभाग एक्शन लेगा। Bureau report, news eighteen.
और अब बात करेंगे रायसेन की, जहां सेहतगंज इलाके में शराब फैक्ट्री पर राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने छापेमारी की और इसी दौरान शराब फैक्ट्री में काम कर रहे उनसठ बच्चों को मुक्त कराया गया। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो को की मौजूदगी में ये कार्रवाई की गई। बताया जा रहा है कि बच्चों को स्कूल बसों से शराब फैक्ट्री लाया जाता था, जहां उनसे मजदूरी कराई जाती थी।
इनके सोम डिस्टिलरी में यहाँ पर बाल संरक्षण आयोग की टीम ने यहाँ पर छापा मारा है, जिसमें नाबालिग बच्चों की यहाँ पर सूचना पर ये कार्रवाई की है। हमारे साथ मौजूद हैं प्रियंक कानूनगो जी। जिस तरह की बात की जाए, आज यहाँ पर कार्रवाई हुई है, कल आपने मंडीदीप में कार्रवाई की बिस्किट फैक्ट्री में, क्या निकल के सामने आया सोम में?
देखिए, हमको बचपन बचाओ आंदोलन नामक एक एन जी ओ से कंप्लेंट मिली थी कि यहाँ पर बच्चों से शराब बनवाने का काम कराया जाता है। तो आज रायसेन जिले की सोम डिस्टिलरी में इंस्पेक्शन किया गया। यहाँ पचास से ज़्यादा बच्चे हमको जो है बाल श्रम में रत मिले। इनसे शराब बनवाने का काम किया जा रहा था। इनको स्कूल बस में बैठाकर यहाँ लाया जाता था। अभी बच्चों को रेस्क्यू किया है, एज वेरिफिकेशन की कार्रवाई चल रही है, एफ I R करने के लिए पुलिस आ गई है और इनमें दोषियों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई कर उनको सज़ा दिलवाने के लिए काम किया जाएगा।
बिल्कुल, हम बात करें यहाँ पर सरकार सख्त कदम उठाती कि बच्चों को यहाँ पर पढ़ाया जाए, सब पढ़ाएं सब पढ़ें नारा देती है, लेकिन जिस तरीके आपने देखा है यहाँ पर शराब फैक्ट्री में चूंकि नाबालिग बच्चे अगर यहाँ पर काम कर रहे हैं, जिन बच्चों के हाथ में काफ़ी किताब होनी चाहिए, उनकी शराब उनकी बोतलें उनके हाथ में है।
ये अपराध है और सरकार ने इसके लिए बेहद सख्त कानून बनाया हुआ है। उस कानून के तहत लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, उनको ट्रायल किया जाएगा और आयोग इसमें इंश्योर करेगा कि उनको कन्विक्शन हो।
निश्चित रूप से यहाँ पर उद्योग क्षेत्र जो मंडीदीप है वो भी काफ़ी बड़ा इंडस्ट्री एरिया है, तो यहाँ पर बच्चों की हम बात करें तो तमाम तमाम तरह के काफ़ी बच्चे यहाँ पर जो हैं अलग अलग संस्थानों में यहाँ पर नाबालिग बच्चे काम कर रहे हैं, उसको लेकर सरकार क्या कदम उठाएगी, क्या आप चाहेंगे?
ये तो आपको सरकार से बात करनी चाहिए।
आपकी क्या पहल रही सरकार को लेकर, क्या मांग करेंगे आप?
हमारा हम हमारा काम कर रहे हैं, सरकार सरकार का काम करेगी, सरकार से बात करिए इस बारे में।
निश्चित रूप से यहाँ पर बात की जाए तो इस पर रूप से यहाँ पर बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है। और कल मंडीदीप में बिस्किट फैक्ट्री पर जहाँ पर कार्रवाई हुई थी, वहाँ आज शराब की फैक्ट्री पर यहाँ पर छापा डाला गया, जहाँ पर उनसठ बच्चे करीब यहाँ पर बरामद यहाँ पर मौके से किए गए हैं। उन बच्चों की यहाँ पर अब जांच पड़ताल होगी, कौन बच्चा कितना यहाँ पर कितनी की एज है, इसको लेकर भी यहाँ पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल इस मामले में पुलिस को भी यहाँ पर इन्वॉल्व किया गया और पुलिस भी आगे की कार्रवाई करेगी।
अब बात करेंगे सिवनी की, जहां सीएम मोहन यादव के निर्देश पर छप्पन प्राइवेट स्कूलों की जांच की जा रही है। इसमें स्कूल फीस, बुक समेत सभी शिकायती बिंदुओं के तहत स्कूल की जांच की जा रही है और ये जांच नया सत्र शुरू होने के बाद भी जारी रहेगी। जिला शिक्षा अधिकारी के मुताबिक जांच के दौरान स्कूल में कमियां मिलने पर कार्रवाई होगी।
प्राइवेट स्कूल को लेकर मुख्यमंत्री महोदय के आदेश के निर्देशों के परिपालन में अभी तक छप्पन स्कूल की जांच जो प्रारंभिक तौर पर जांच की गई है और जांच जिला स्तर पर एक समिति बनाई गई है। समिति के द्वारा जांच निरंतर की जा रही है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी के आदेश निर्देशों का पालन करते हुए यदि अपने जिले में, सिवनी जिले में यदि अनियमितता किसी प्राइवेट स्कूल में।
एमपी में अमरवाड़ा विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना है। congress से bjp में शामिल हुए कमलेश शाह को bjp ने अपना उम्मीदवार बनाया, तो वहीं congress से कमलेश शाह को bjp उम्मीदवार बनाने पर निशाना भी साधा। और इस मुद्दे पर एमपी के पीडब्ल्यूडी मंत्री राकेश सिंह से बात की हमारे सहयोगी ने।
मध्य प्रदेश के पीडब्ल्यूडी मंत्री राकेश सिंह मेरे साथ हैं। सर, अमरवाड़ा का बाय इलेक्शन होने वाला है, सब तारीखें घोषित हो गई, अब इस पे भी सियासत शुरू हो गई है। congress का आरोप है कि bjp के पास तो दल बदलू नेता, हम अच्छा कैंडिडेट देंगे।
अब congress के पास बचा क्या है? देश में माननीय मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए की सरकार बन गई। मध्य प्रदेश में उनतीस लोकसभा में से उनतीस लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जनता के आशीर्वाद से जीत ली। अब congress के पास बचा क्या है? और जिन्हें वो दल बदलू कह रहे हैं वो उनके ही लोग थे जिन्हें वो संभाल नहीं पाए, जिनकी उन्होंने चिंता नहीं की, और वो पीड़ित होकर छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आए हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के पास एक कैडर है, कार्यकर्ता है, जनता का आशीर्वाद है, और वहीं congress केवल और केवल भविष्य के सपनों के आधार पर चुनाव जीतना चाहती है, वर्तमान से दूर रहकर। वर्तमान ये है कि मध्य प्रदेश में उनतीस में से उनतीस लोकसभा सीटों का आशीर्वाद जनता ने भारतीय जनता पार्टी को दिया है।
छिंदवाड़ा क्या से एक परोक्ष रूप से आप जिक्र कर रहे हैं कि उनतीस सीटें और अमरवाड़ा भी वहीं से, तो मतलब ये आप साफ कर रहे हैं कि ये चुनाव होने से पहले ही भाजपा जीत गई।
नहीं, देखिए, हम किसी गफलत में नहीं जीना चाहते। चुनाव चुनाव होता है, जनता से आशीर्वाद लेने के लिए घर घर जाना होता है। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ये सारे कार्य करेगा।
चलिए आगे बढ़ेंगे। जिक्र अब डिंडौरी का। बिजली की किल्लत से परेशान है लोग, ग्रामीणों ने प्रदर्शन भी किया। शहडोल पंडरिया हाईवे पर जाम लगाकर जमकर नारेबाजी की और बिजली की सप्लाई ठीक करने की मांग इनके द्वारा की गई। ये देखिए तस्वीरें डिंडौरी की। बात करेंगे बैतूल के प्रोफेसर की पिटाई मामले में बड़ा अपडेट सामने आया है। मुख्य आरोपी अन्नू ठाकुर समेत पांच आरोपी गिरफ्तार हुए हैं। गिरफ्तार आरोपियों में एक नाबालिग भी शामिल है। मुख्य आरोपी अन्नू ठाकुर पर एन एस ए के तहत कार्रवाई होगी। शुक्रवार को जे एच कॉलेज के प्रोफेसर पर हमला हुआ था और अब इन सभी की गिरफ्तारी हुई है। इनमें एक नाबालिग भी शामिल बताया जा रहा है। मुख्य आरोपी जो है उस पर एन एस ए के तहत कार्रवाई होगी। अब बात देवास की, जहां प्रशासन ने अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई की और श्री राम मंदिर की अठारह बीघा जमीन को अवैध कब्जे से मुक्त करा दिया। तहसीलदार की अगुवाई में यह कार्रवाई की गई। बताया जा रहा है कि चालीस साल से जमीन पर अवैध कब्जा था। खबर खंडवा से है, जहां मां बेटी की संदिग्ध मौत मामले में गुत्थी सुलझ उलझ उलझती हुई नजर आ रही है। पुलिस अब महिला के परिजनों से पूछताछ की तैयारी में है। आपको बता दें कि शुक्रवार की शाम कोतवाली थाना क्षेत्र में मां बेटी बेसुध हालत में मिली थी, जिनका अस्पताल में इलाज के दौरान मौत भी हो गई थी। वहीं परिजनों ने जहरीला पदार्थ खाने से मौत होने की आशंका जताई थी। पुलिस पारिवारिक कलह समेत हर एंगल से जांच पड़ताल कर रही है। खबर दमोह से है, जहां मालगाड़ी की चपेट में आने से एक छात्रा की दर्दनाक मौत हो गई। घटेरा रेलवे स्टेशन के पास का यह हादसा है। बताया जा रहा है कि छात्रा स्कूल से वापस अपने घर जा रही थी, इसी दौरान मालगाड़ी की चपेट में आ गई। सीहोर में तेज रफ्तार बाइक पहले कार से टक्कर के बाद ट्रक से जा टकराई। इस हादसे में बाइक सवार महिला और एक बच्ची की मौके पर मौत हो गई, तो वहीं कार में सवार चार लोग गंभीर रूप से घायल हैं। खबर सीहोर से है, जहां चलते पिकअप वाहन में आग लग गई और देखते ही देखते पिकअप जलकर खाक हो गया। किसी तरह ड्राइवर ने अपनी जान बचाई।
सर सौ नंबर पे लगा सुनिए।
घटना की जानकारी मिलते ही दमकल की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया।
और रतलाम की अब बात, पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पुलिस ने जावरा में मंदिर में आपत्तिजनक सामान फेंकने वाले चार आरोपियों को गिरफ्तार किया। आरोपियों को गिरफ्तार करने के बाद पुलिस ने जुलूस भी निकाला इनका। वहीं आरोपियों पर एन एस ए के तहत कार्रवाई की गई है। आपको बता दें कि शुक्रवार को पुलिस ने आरोपियों के घरों पर बुलडोजर भी चलाया था।